और बाइचल बाइचल चल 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 बहुत सा अमसराए अमसराए अमसरा म कुछ दस्तों जितने भी ताम जयम आपको दिख रहा 거ाना कभूतर कहीं पहीं चल रहा है, जिंके घर चोटी कभशते स्मुर्च पूल्स के सारी चीज़ बनवा हूँगा ? आप देखकर हैरान रह जाएंगे तो एक काम करते हैं जल्दी से देखकर आते हैं चेक करना पड़ेगा कि कितना काम हो चुका है और कितना हमें और करवाना है दोस्तो अभी तो यहाँ पर कुछ भी काम चालू नहीं हुआ है बस वहाँ से थोड़ी सी खुदाई वगरा हुई है माली भाई आये होंगे उन्होंने पेड इधर से उधर लगाने की सोची होगी लेकिन वो भी पता नहीं चले गए अपने यार यहाँ एक इंसान को रहना पड़ेगा एक काम करता हूँ जल्दी से जो सबसे पहले काम है वो यह है कि बाहर से मिट्टी अंदर डलनी चाहिए डोक्स के हाँ पर भी और घोडों के नीचे भी ये लो दोस्तों हमारा मिनी बुल्डोजर आ चुकी है मिनी जेसीवी और यह सारी की सारी मिट्टी मतलब जितनी हमें चही होगी न यहां से उठकर अंदर पहुँच जाएगी हमने मिट्टी थोड़ी ज्यादा मंगवाली है कि कभी अगर कम पड़ जाए बाइचांस तो इसलिए ज्यादा मंगवाली थी लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि मिट्टी हमारे काम भी नियाएगी शायद तो इसलिए चलो एक बार भाई को दिखा रहे हैं पापजी कि कहां कहां मिट्टी डालनी है और बाकी भाई ये है JCB की खुदाई देखने में तो वैसी भी हमारे भाड़तियों को बहुत ही मज़ा आता है तो चलो देखते हैं कैसे कैसे होती आज पहली मिट्टी आने वाली है भाई ये चेक करें आते रहो आते रहो आते रहो सबाश सबाश बास बहुत अच्छे दोस्तों JCB से पहली बार तो मिट्टी जल चुकी है अब दूसरी आ रही है वो चेक करें और यार मैं मुग पर रहा है एक कपड़ा बांध रहता हूं जिससे धूल मेरे अंदर ना जाए आते रहो बै आते रहो शाबाश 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 चला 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 बास बहुत अच्छे है दोस्तों बड़ी खुशी की बात है कि वहां से लेकर यहां तक तो मिट्टी डल गई है अब आगे ऐसे चलते जाना है चलते जाना वहां तक पहुच जाना है लेकिन इतने खुशी की बात भी नहीं है क्योंकि ये देखें भाई कितने गहरे गहरे यहां पर गड़े हो चुके हैं सारी कि सारी गास बरबाद होती जा रही है यहां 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 देखना कितने गहरे गहरे गड़े हो चुके हैं ये सुरे के सुरे ओहोऑ ये देखें भाई कितने गहरे गहरे गढ़े सारी की सारी और यहां तो भाई बस पूछो ही मत लेकिन इतनी दुख की बात भी नहीं है क्योंकि इनमें एक चीज की हमें प्लस पॉंट मिल जाएगा यह जो गड़े हैं इनमें ही हम मिट्टी भर देंगे जहाँ जहाँ भी यह निशान से दिख रहे हूँगे आपको यहाँ मिट्टी भर देंगे तो फिर नीचे की जो घास है वो उपर आ जाएगी और फिर दुबारा से नोर्मल हो जाएगा यह सब कुछ यह जो ज़रूरी था वो देखें भाई वो आली मिनी जैसी भी वह वह बगुले आने भी दोस्तों शुरू हो गए है क्योंकि जब मिट्टी के कहीं खुदाई बगरा होती है ना पाई कि अले मिट्टी में से कीड़े निकलेंगे यह देखें भाई कैसे बढ़ रहा ही यहाँ पर आजा भाई आजा आा जा आजा जा यह देखें कैसे आता जा रहा है लो भाई tractor फस चुक आ यहाँ पर दिक्कत होगई असारी घास खराब पर जाज़ करों और जाज़ करें एक काम करते हैं दोस्तों जब तक यहाँ पर काम चल रहा ना एक बार केनन पर होकर आ जाता हूं देखता हूं राजहिश की हालत कोई बिगडी बिगडी तो नहीं है जल्दी चलते हैं और वापस आ जाते हैं बढ़ी पर एक बात तो बताओ कहां से उठाओ ठाक ला रहे हूं बच्चे कहां से लाए हो अर दूसरा वाला कहां क्या यार ऐसे मत करो भई इनकी मा धूंड़ रही हो इने फिर क्या होगा अच्छा तो इसे दिखाना कैसा है सो रहा है तो पाल लोग एसे या इसी फैंक दो कहीं पाल ना है ठीक है छोड़ना नहीं सड़क बड़क पे क्या कर दूँ फोटो तो खेंच दी इसका फोटो अब ही दिखाऊंगा पर एक बात तो बताओ इसे कहीं छोड़ना नहीं है ऐसे ठीक है तुमने वो तो छोड़ दिये उसे पाल लो फिर काले वाले को अच्छा वो तेरा है उसे पाल लिए ठीक है छोड़ मतई हो और अगर छ ठीक है और उसे पकड़ो पहले वो काला पिठील आखाया जो भाई तो जो तो बहत अब से भुझा और अर्छेत्रा गोट ज़्चल पिल्या हुचल कर बाटे या कम छुद सबस्टर फैसे जानिया रहा चाशा चानिया कर भी जldर कईच्च्च बटे बेड़जे बेड ज़ दोस्तों आपने जो भी देखा खेर थोड़ा भेंकर सीन था लेकिन इसके बारे में बाद में बात करेंगे अभी मैं आपको मिलवाने वाला हूँ मैंने आपसे वादा किया था कि एक बहुत ही special इंसान से मैं आपको मिलवाने वाला हूँ दो-तिन दिन डिले हो गया उसके लिए माफी चाहता हूँ लेकिन जो दोस्त है ना मेरे उनसे मैं आपको मिलवाता हूँ पारुल भाई जो है न वह हमारे कैनल पर लगबग एक हफते से पहले आगे थे ना एक हफते से भी ज्यादा हो चुका है लेकिन मैं आपको दिखाया नहीं था मैंने सोचा कि इस बार थोड़ेने गुलने मिलने दिया जाए जानवरों से गोडों से डोक से सबसे मिलने दी जाए पारुल भाई भी कह रहे थे कि मुझे थोड़ा टाइम दो अभी हमारे घोड़े की भी हालत थोड़ी सी खराब है तो यह देख रेक भी कर रहे हैं बड़ी है तरीक्ये से तो पारुल भाई यह बताओ यार कब तक इसकी यह सारी चीज जो उसके टांग में जो जी हो रही है कब तक सही हो जाइएगी और दिक्कत क्या रही है जिसने जो बताया हमने वह लगादिया अच्छ अच्छ यह देखना है बहुत तोप का गोड़ा है साइद मेरत जिले में ऐसा गोड़ा ना भी हूँ भाई ये तो बात सही कह रहे हो लेकिन देखना यार घोड़े खड़े होने के लिए बने होते हैं बिचारा ये कैसे लेट हुआ अचा आज ज्याद ही है कोशिश करो कोशिश करो कोशिश करो चलो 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 बेटे बास शाबास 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 बस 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 थोड़ा रिलाक्स कर दो इसे रिलाक्स कर दो हां बस शाबास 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 शाबा तो पारूल भाई यार चलो अच्छा हुआ हम दोनों की मैना थोड़ी सी काम है हमने थोड़ी सी जोर लगाई जान लगाई और यह खड़ा हो गया चलो अब इसको न्यार व्यार तो कर रखा है बढ़िया है अब यह अपना राम से खा लेगा इसके पैर में यहां दर्द है न अच्छा चलो वैसे जखम में तो फायदा है पर दर्द में फायदा नहीं है ना राज से चलो दोस्तों आप लोग भी दूआ करना हम भी पूरी जान लगा रहे हैं अपनी हट चीज ट्राय कर रहे हैं गोलियां इंजेक्शन और डाइट भी सारी चीज़े ट्राय कर रहे है बस भगवान से दुआ करते हैं कि हमारा राजहंश बहुत जल्दी सही हो जाए दोस्तों मैं अभी अभी कैनन पर पहुंचा हूँ और मिट्टी ओल्मोस्ट डली ही गई है चार पांचक कर ओल लगेंगे और सारी मिट्टी कंप्लीट हो जाएगी अंदर दोस्तों आज तो पर सिर्फ मिट्टी मिट्टी डली है कल से और भी आगे का काम चालू हो जाएगा तो फिलाहल दोस्तों इस वीडियो में नहीं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना दिस इस अभी नभून ओवर एन आउट